हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे मैसूर पाक की रेसिपी। ये रेसिपी मूंगफली से बनाएँगे और बहुत ही बढ़िया बनके तैयार हुई है। तो फ्रेंड्स, आइए देखिए इस रेसिपी को कैसे बनाते हैं। गैस पे एक पैन चढ़ाएँगे और इसमें डालेंगे एक कप मूंगफली। ये कच्ची मूंगफली है, इसको हमें भून लेना है। तीन से चार मिनट तक लो टू मीडियम फ्लेम पर मूंगफली को भुनेंगे और थोड़ी ही देर में मूंगफली अच्छे से भुन जाएगी और छिलके का कलर डार्क हो जाएगा। और ये देखिए, मूंगफली में दरारें आने लग जाती हैं। तो अब मूंगफली अच्छे से भुन चुकी है और कलर आप देख रहे हैं पहले से डार्क हो गया है। तो अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और हमें मूंगफली को थोड़ा ठंडा होने देना है। इसके बाद यहाँ पे मैंने एक कपड़ा लिया है, इसके ऊपर भुनी हुई मूंगफली को डाल देंगे। और जब मूंगफली ठंडी हो जाती है तो बहुत ही आराम से इसके छिलके उतर जाते हैं। इस तरह से कपड़े को ऊपर से ढक के मूंगफली को हल्का हल्का रब करेंगे तो बहुत ही आराम से सारे छिलके उतर जाएँगे। तो ये देखिए, मैं दोनों हाथों से इस तरह से इसको रब कर लिया है। अब मूंगफली के सारे छिलके अलग हो गए हैं तो इसे हम साफ कर लेंगे। तो ये देखिए, यहाँ पे मूंगफली के छिलके को हटा लिया है। अब ये अच्छे से साफ हो गए हैं तो अब हम इसका पाउडर बना लेते हैं। यहाँ पे एक मिक्सी का जार लिया है, इसमें सारी मूंगफली डाल के इसको अच्छे से पीस के इसका पाउडर बना लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मूंगफली को अच्छे से पीस लिया है। तो अब चाशनी बना के तैयार कर लेते हैं। यहाँ पे पैन में डालेंगे दो तिहाई कप चीनी, वजन में डेढ़ सौ ग्राम चीनी है। अब इसमें ऐड कर देंगे आधा कप पानी और इसे अच्छे से पकाते हुए चाशनी बना के तैयार कर लेंगे। स्पैचुला से चलाते रहेंगे तो चीनी जल्दी पिघल जाती है। जब तक चीनी पिघल रही है हम एक और ज़रूरी काम कर लेते हैं। तो यहाँ पे एक तड़का पैन में आधा कप घी डालेंगे और घी को हमें अच्छे से गर्म कर लेना है। तो यहाँ पे ये देखिए घी पिघलने लग रही है और इसे हमें अच्छे से गर्म कर लेना है, पूरा खौला लेना है। तो जब घी यहाँ पे अच्छे से पिघल जाएगी तो इसके बाद हम इसको थोड़ा सा और पका लेंगे। इस तरह से घी को गर्म कर लेने से बहुत ही बढ़िया मैसूर पाक बनके तैयार होगा। तो ये देखिए फ्रेंड्स, घी पिघल चुकी है और यहाँ पे हमने घी को अच्छे से गर्म कर लिया है, पका लिया है। तो ये देखिए यहाँ पे चीनी भी अच्छे से पिघल चुकी है। तो एक बार हम इसको चेक कर लेते हैं। यहाँ पे चाशनी हमें गाढ़ी और एक तार वाली चाहिए।
तो ये देखिए, तो चाशनी अभी चिपचिपी हो चुकी है लेकिन तार नहीं बन रहे हैं। तो अब हम इसको दो से तीन मिनट तक के लिए और पका लेंगे। इसके बाद ये चाशनी बनके तैयार हो जाएगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हमने दो से तीन मिनट तक और इस चाशनी को पका लिया है। अब ये पहले से ज़्यादा गाढ़ी हो गई है। तो स्पेचुला पे थोड़ा सा चाशनी लेके इसको हल्का सा ठंडा कर लेते हैं और इसके बाद इसको उंगलियों से चेक करेंगे। तो जब ये तार बनने लग जाए तो ये चाशनी एकदम परफेक्ट है। तो ये देखिए एक तार बन रही है। तो बस इस समय गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और ये चाशनी बन चुकी है। तो इसके बाद ये ज़्यादा गाढ़ी हो जाएगी। तो इसके लिए गैस का फ्लेम बंद कर देते हैं और अब हम इसमें ऐड करेंगे जो हमने मूंगफली का पाउडर बनाया था वो, और गैस का फ्लेम ऑन करके इसको लो कर लेंगे और लो फ्लेम पर हम इसको मिक्स कर लेंगे चाशनी में। तो ये देखिए यहाँ पे बहुत ही अच्छे से मिक्स हो रहा है चाशनी, क्योंकि गर्म है ज़्यादा, इसलिए हमने गैस का फ्लेम लो रखा हुआ है। अच्छे से मिक्स करने के बाद अब बारी आई घी ऐड करने की। तो हमने यहाँ पे घी को अच्छे से खौलाते हुए गरम कर लिया है। तो ये देखिए गरम गरम घी हम इसमें थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे तो पूरा आधा कप घी इसमें लग जाएगा। तो बहुत ही ज़्यादा इसमें नहीं ऐड करेंगे, थोड़ा थोड़ा करके ये मैं यहाँ पे दो दो चम्मच करके डाल रही हूँ। तो जैसे जैसे ये घी मूंगफली में मिक्स होता जाएगा, मूंगफली बहुत ही हल्की और फ्लफी होती जाएगी। ये देखिए सारा प्रोसेस लो फ्लेम पर करना है, गैस का फ्लेम लो रखना है और गरम-गरम घी इसमें थोड़ा-थोड़ा करके डालते जाएँगे और इसको मिक्स करते रहेंगे। तो मैं यहाँ पे सारा दिखा रही हूँ आपको कि मैंने किस तरह से इसमें घी ऐड किया है। अब मैं थोड़ा-थोड़ा ज़्यादा करके इसमें घी डाल रही हूँ क्योंकि मूंगफली का जो ये पेस्ट है बहुत ही हल्का हो चुका है, तो आराम से इसमें मिक्स हो रहा है घी। ये देखिए, तो अब मैं थोड़ा-थोड़ा करके ज़्यादा करके इसमें घी डाल रही हूँ और तेज़ हाथ से इसको चलाते रहेंगे। आप देख रहे हैं यहाँ पे पूरा कलर चेंज हो चुका है और ये कितना हल्का हो गया है और फ्लफी भी हो रहा है। तो इसी तरह से हम इसमें सारा घी ऐड कर लेंगे। ये देखिए अब मैंने इसमें सारा घी डाल दिया है और इसको मिक्स करते हुए अभी हमें तीन से चार मिनट तक इसी तरह से चलाते हुए पकाना है। बहुत ही बढ़िया मैसूर पाक बनके यहाँ पे तैयार होगा। और इस तरह से आप एक बार घर में बना के देखिएगा, एक ही अटेम्प्ट में बहुत ही अच्छे से बनके तैयार हो जाएगा। कोई भी इसको बना सकता है, बहुत ज़्यादा झंझट नहीं है इसको बनाने में। तो ये देखिए यहाँ पे सारा घी इसमें मिक्स हो चुका है और कितना हल्का कितना फ्लफी हो चुका है ये।
तो हमने इसको तीन से चार मिनट तक और पका लिया है लो फ्लेम पर। अब ये पैन पूरी तरह से छोड़ रहा है तो अब हम इसको जमाएँगे। ये देखिए, गैस का फ्लेम यहाँ पे मैंने बंद कर दिया है और आधे मिनट तक के लिए और चला लेते हैं। तो जिस भी ट्रे या फिर प्लेट में इसको जमाएँगे उसे तेल या घी से पहले ग्रीस कर लें और इसके बाद सारा बैटर इसमें डाल देते हैं और इसको थोड़ा सा टैप कर देंगे। और इसके ऊपर आप चाहे तो अपनी पसंद से कोई भी ड्राई फ्रूट से इसको गार्निश कर लीजिए। मैं इसको पिस्ता डाल के थोड़ा सा अच्छा लुक लगेगा इसलिए पिस्ता डाल रही हूँ। आप अपनी पसंद से और भी ड्राई फ्रूट्स ऐड कर लें। अब हम इसको ठंडा होने देते हैं। तो इसे पूरे 45 मिनट तक ठंडा होने देंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, अब ये पूरी अच्छी तरह से ठंडे हो चुके हैं। तो अब हम इसको डिमोल्ड कर लेते हैं। बहुत ही आराम से निकल जाएगा। इसको उल्टा कर लेते हैं और दो तीन बार अच्छे से ज़ोर से टैप करेंगे तो ये अपने आप ही निकल जाएगा। ये देखिए, अब हम इसको कट कर लेते हैं। तो कोई भी शेप में आप इसको कट कर लीजिए, लंबाई में या फिर चौड़ाई में। तो मैं इसको स्क्वायर शेप में कट कर रही हूँ। बहुत ही सॉफ्ट है। अभी ये और जमेंगे, लेकिन मैंने थोड़ा सा जल्दी ही इसको कट कर लिया है। ये देखिए, बहुत ही सॉफ्ट है और एकदम दानेदार टेक्सचर का बन के तैयार हुआ है। ये देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही बढ़िया मैसूर पाक बन के यहाँ पे तैयार हो गया है। ये देखिए फ्रेंड्स, कितना बढ़िया लग रहा है देखने में। तो फ्रेंड्स, अगर आपको आज की रेसिपी पसंद आए तो इसे लाइक करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।